हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब उमीद है आप सब ठीक होंगे अभी मैं लॉक्ट में हूँ और अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ आज मैं आप लोगों को जो मेरे लॉक्ट में जितरी बच्चे हैं उन सबको दिखलाऊंगा अभी जो ब्रेडिंग प्रोग्रेस है वो मैं यहां पर है और जो ब्रेडिंग प्रोग्रेस है वो भी मैं आप लोगों को दिखलाऊंगा और जो बच्चे हैं जो की बड़े हो गए हैं वो भी आज मैं आप लोगों को दिखलाने वाला हूँ यहाँ पर देखे एक बच्चा यह जो मदरासी है वो उसे फीड करवा रही है और एक मदरासी का बच्चा यह है यह जो बच्चा है इससे पहले वाला बच्चा है यह वाला और यहाँ पर देखे रेट परपन का एक बच्चा है और यहाँ नीचे में देखे नीचे में आपको दो लख्खा बच्चा नजर आएगा यह अंदर में है दो बच्चे और यहाँ पर ये वाला केल मार्क का बच्चा है ये देखे लखा वाला जो बच्चा है ये वाला है कॉलेटी चेक कर ले आप एक बड़ और अब मैं आप लोगों को जो अभी छोटे बच्चे हैं उन सबको भी दिखलाता हूं जो यहाँ पर है ये देखे सिराजी का एक बच्चा है और वह भी दस से पंदरा दिन का बच्चा है यहाँ पर और यहाँ पर देशी का दो बच्चा है ये देखे और इसमें इसमें भी दो बच्चा है और यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखलाता हूं जो छोटा चोच है काग जी उसके पास भी दो बच्चे है और यहाँ पर एक बच्चा है और मैं आप लोगों को दिखला देता हूं यहाँ पर जो मदरासी है उसने एक अंड़ा फिर से दे दिया है यहाँ पर और एक बच्चा बाहर निकल करके यह भी अब दाना उठाने लगा है और यहाँ पर जो कलपूटिया है उसका दो बच्चा है यहाँ पर अभी और यहाँ पर जो टेल मार्क है इसने फिर से बच्चा निकाला हुआ है यहाँ पर देखे यहाँ पर दो बच्चा है यहाँ पर एक है और उसके बाद यहाँ पर एक और है और यहाँ पर देखे यहाँ पर जो मग रखा हुआ है उसमें जो केपेचीनो है वो आकर के बैठा हुआ है इसमें कभी कभी जब पानी बच जाता है तो मैं इसे ही रख देता हूँ यहाँ पर तो जो कभूतर है वो आकर के यहाँ बैठते हैं और यहाँ पर से पानी पीते हैं और यहाँ पर मैं जो मैंने पानी को बतल लगाया है कुछ इस तरह से उपर से मैंने एक टैल्स को रखा हुआ है उसके उपर एक इट को रख दिया है ताकि जो पानी है वो गंदा ना हो क्योंकि जो कभूतर है वो उसके उपर में जाकर के बैठते हैं उपर से बीट कर देते हैं तो पानी गंदा हो जाता है और यहाँ पर मैंने मिट्टी दिया है इन लोगों को खाने के लिए इस बरतर में मैं इन लोगों को दाना देता हूँ और यहाँ पर मैं आप लोगों को मुर्गी दिखला देता हूँ यहाँ पर मेरे पास एक मुर्गी है यह वाला यह देखे एक मुर्गी है एक मुर्गा है और इस साइड में भी एक मुर्गी है तो मेरे पास दो मुर्गी और एक मुर्गा है अभी तो अभी का जो ब्रेगिंग प्रोग्रेस है कुछ इसी तरह का है कुछ बच्चे अभी बाहर दाना खाने लगे हैं और कुछ बच्चे अभी 10 से 15 दिन के हैं कुछ 2-4 दिन के हैं तो एक दो ने अंड़ा भी दिया है तो इसी तरह का ब्रेगिंग प्रोग्रेस है और कुछ कभुतर अभी फिर से अंड़ा देने वाले हैं दोस्तु आज के जो वीडियो है हम यहीपर समाप्त करते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल में अगर आप में है तो चैनल को सब्सक्राइब करें तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिवाय थेंक यू